आजकल के जो लोग हैं वो अपनी ज़िम्मेदारियों से बच रहे हैं, भाग रहे हैं। माँ बाप छोटे छोटे बच्चों को मोबाइल पकड़ा देते हैं, चाहे उसकी उम्र एक साल ही क्यों ना हो। ऐसा ही एक वाक़या हुआ है राजस्थान के उदयपुर में। एक बच्चे के ज़िद करने पर उसको मोबाइल दिला दिया जाता है। माँ बाप सारे दिन खेत में काम किया करते थे, बच्चा भी उनके साथ में खेत में काम करता था, लेकिन वो जल्दी ही घर पर आ जाया करता था। और घर पर आने के बाद में उसे जो है फ्री फायर की जो लत लग चुकी थी और वो बहुत ज़्यादा फ्री फायर गेम खेलता था और फ्री फायर गेम खेलते खेलते कब उसे गंदी फ़िल्मों की आदत लग जाती है उसको पता ही नहीं चलता है। अब उस बच्चे को इन गंदी फ़िल्मों में बहुत ज़्यादा मज़ा आने लगा था। अब वो इन गंदी फ़िल्मों को देखते देखते एक ऐसी घटना को अंजाम दे देता है कि पूरे उदयपुर शहर को झंझोड़ कर रख देता है, बल्कि पूरे भारत को झंझोड़ कर रख देता है। उस लड़के की गलती की वजह से वो लड़का भी जेल जाता है, उसके माँ बाप भी जेल जाते हैं। अब पूरा गाँव और पूरा शहर यही मांग कर रहा था कि इन लोगों को जल्द से जल्द सख्त से सख्त सज़ा मिलनी चाहिए। इन लोगों को या तो फांसी की सज़ा होनी चाहिए या फिर इनको गोली मार दी जानी चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता है। दोस्तों, ये एक सच्ची घटना है। राजस्थान के उदयपुर से 40 किलोमीटर दूर एक थाना लगता है मावली, वहीं का एक गाँव होता है। एक छोटा बच्चा जिसका नाम है कमलेश राजपूत। कमलेश राजपूत अपने माँ बाप से ज़िद करता है कि मुझे मोबाइल दिला दो, और उसकी ज़िद के आगे जो माँ बाप हैं वो उसको मोबाइल दिला देते हैं। और मोबाइल में वो जो है फ्री फायर गेम खेला करता था। फ्री फायर गेम खेलते खेलते कब उसे गंदी फ़िल्मों की आदत लग जाती है उसको पता ही नहीं चलता है। और उसके जो माँ बाप थे वो ज़्यादातर जो समय था खेत पर गुजरता था उनका, तो माँ बाप को पता नहीं था। वो सोचते थे कि हमारा बेटा गेम खेल रहा होगा, लेकिन गेम खेलते खेलते वो गंदी फ़िल्में देखा करता था और वो इतना ज़्यादा धती बन गया था उस गंदी फ़िल्मों का कि उस उनको देखे बगैर उसका दिन नहीं गुजरता था। एक छोटी बच्ची जिसकी उम्र इस वक्त आठ साल थी और कक्षा चार में पढ़ रही थी, स्कूल से आती है और स्कूल से आने के बाद में कपड़े वगैरह चेंज करती है। खाना खाने के बाद में माँ से कहती है कि माँ मैं कुएँ पे ताऊ जी के पास जा रही हूँ, और माँ उसे इजाज़त दे देती है क्योंकि वो अक्सर जाया करती थी, क्योंकि गाँव का माहौल था तो गाँव में अक्सर एक दूसरे के पास चले जाते हैं। अब काफ़ी समय गुजर चुका था, शाम हो चुकी थी, थोड़ा अंधेरा सा हो गया था। बच्ची अपने घर पर लौट कर नहीं आती है और जो उसके ताऊ जी थे वो भी अपने घर पर लौट कर आ जाते हैं। ताऊ जी से पूछते हैं कि बच्ची कहाँ है, तो वो कहते हैं कि मुझे नहीं पता, मेरे पास तो वो आई नहीं। अब माँ बाप परेशान होने लगते हैं। गांव के जितने भी बच्चे के साथ वो खेला करती थी सभी से बारी बारी पूछते हैं, लेकिन किसी को भी उसके बारे में कोई खबर नहीं थी। लड़की के चार भाई थे, चारों से पूछा जाता है, लेकिन उनको भी इस बात के बारे में कोई जानकारी नहीं थी। वह माँ बाप बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। ये खबर पूरे गांव में फैल जाती है, पूरा गांव उसको ढूंढने में लग जाता है। सारी रात ढूंढते रहते हैं, कब सुबह हो जाती है पता नहीं चलता है। 28 मार्च 2023 का वाकया था। फिर 29 तारीख निकल आती है सुबह होने पर और लड़की को सारे गांव में ढूंढा जाता है, रिश्तेदारों में ढूंढा जाता है, लेकिन उसके बावजूद भी कोई खबर नहीं होती है। फिर नज़दीकी पुलिस स्टेशन में जाकर एक रिपोर्ट दर्ज कराई जाती है गुमशुदगी की कि हमारी बेटी 28 तारीख से लापता है, हमने सभी जगह ढूंढ लिया है लेकिन उसको पत, उसका पता नहीं चला है। पुलिस भी उसको ढूंढती है, माँ बाप भी ढूंढते हैं, गांव के लोग भी ढूंढते हैं। उनतीस तारीख भी चली जाती है, तीस तारीख भी चली जाती है, इकतीस भी चली जाती है और अब जो है एक अप्रैल 2024 का दिन निकलता है। अब उसको ढूंढते ढूंढते करीब चार दिन हो जाते हैं। गाँव के लोग भी परेशान थे माँ बाप भी परेशान थे और नज़दीक ही गाँव के गाँव के बराबर में ही एक खंडर वाला मकान था, जिसमें कोई भी नहीं जाया करता था। उसमें झाड़ियाँ वगैरह थी, लेकिन वहाँ पर गाँव वालों को कुछ बदबू सी महसूस होती है। कुछ गाँव वाले उस मकान के अंदर चले जाते हैं, बोले, देखें, हो सकता है कोई जंगली जानवर तो नहीं ले गया, क्या हुआ? तो वहाँ पर जो बदबू आ रही थी, उस बदबू के पास जाया जाता है। वहाँ पर एक बोरी पड़ी थी, उस बोरी को खोल कर देखा जाता है, बोरी के अंदर लाश निकलती है। अब सभी लोग समझ चुके थे कि ये लाश जो है उसी बच्ची की है, जो कि टुकड़ों टुकड़ों में थी और उन टुकड़ों को जो गिना गया तो वो दस टुकड़े थे। अब पुलिस को सूचना दी जाती है, पुलिस मौके पर आ जाती है और पुलिस कहती है कि कोई भी जो है सबूतों से छेड़छाड़ नहीं करेगा, कोई भी इस चीज़ को हाथ नहीं लगाएगा। अब डॉग स्क्वाड को बुलाया जाता है, डॉग स्क्वाड उन टुकड़ों को जो है सूंघता है अच्छी तरीके से और भौंकना शुरू कर देता है। भौंकते भौंकते जो है वो लड़की के घर की तरफ को रवाना हो जाता है। सभी लोग, गांव के लोग भी और पुलिस भी, सब लोग उस डॉग के पीछे पीछे होते हैं। डॉग स्क्वाड लड़की के घर के पास पहुंचता है और भौंकना शुरू कर देता है। वो लड़की के घर पर नहीं भौंकता है, बल्कि लड़की के घर के सामने जो एक घर था उसकी तरफ को लगातार भौंक रहा था। अब काफ़ी लोग जो है परेशान हो जाते हैं, बोले ये इधर को क्यों भौंक रहा है? और पुलिस जो थी वो भी थोड़ा सा शक में आ जाती है कि आखिर कुछ ना कुछ वजह तो है। वो जो मकान होता है वो राम सिंह राजपूत का होता है, जिसमें तीन लोग रहा करते थे, राम सिंह राजपूत और उसकी पत्नी किशन कुंवर और बेटा कमलेश राजपूत, जिसकी उम्र 21 साल थी। अब डॉग स्क्वाड राम सिंह राजपूत के घर में चला जाता है। घर में जाने के बाद में वो कमरे में जाता है, उसके बाद में बाथरूम में जाता है, क्योंकि वहाँ पर कमरे में भी कुछ खून के छींटे थे और कुछ बाथरूम में भी खून के छींटे थे। अब पुलिस को पूरी तरीके से शक हो जाता है। वो कमलेश राजपूत, जिसकी उम्र 21 साल है, और पिता राम सिंह राजपूत और माँ किशन कुंवर को हिरासत में ले लेती है और पुलिस चौकी लेकर आ जाती है। अब कमलेश राजपूत से पुलिस थोड़ी सख्ती से पूछताछ करती है और वो तोते की तरह सारी बातें बता देता है। शाम चार बजे का समय था। कमलेश राजपूत 28 से ज़्यादा पॉर्न फिल्में देख चुका था। तभी उसकी नज़र एक बच्ची पर पड़ती है जो कि सामने वाले घर में रहती थी और वो लड़की जो है उससे बेखबर थी और वो उसको भाई बुलाया करती थी और वो उसको बहन बुलाया करता था। तभी वो उस लड़की को अपने घर में बुला लेता है, क्योंकि कमलेश राजपूत के जो माँ बाप थे वो इस वक्त खेत पर थे, कोई नहीं था घर में। वो उसको अंदर बुला लेता है और अंदर से घर को बंद कर लेता है और उससे कहता है चलो खेलेंगे, और खेल खेल में वो उसके जो है हाथ पैर बांध देता है। और लड़की अभी तक भी बेखबर थी, उसको पता नहीं था, वो सोच रही थी ये भी एक खेल है। अब कमलेश राजपूत उस लड़की पर टूट पड़ता है और जैसे ही लड़की विरोध करती है, चीखती है, उसके गले को दबाने लगता है और वो उसके साथ में गंदी गंदी हरकतें शुरू कर देता है। लड़की जैसे ही दर्द से चिल्ला रही थी, वो उसकी गर्दन पर इतनी तेज़ी से हाथ रखता है कि उसकी जान चली जाती है। अब थोड़ी देर और गुजरने के बाद में फिर जो वो बच्ची की लाश थी उसके साथ में दरिंदगी दिखाता है, लेकिन कमलेश राजपूत इस बात से बेखबर था कि वो बच्ची इस वक्त मर चुकी है। उसको पता ही नहीं चला कि वो बच्ची इस वक्त मर चुकी है, क्योंकि वो अपनी हवस में था।
अब कुछ समय गुजरने के बाद में जब उसको होश आता है तो वो सोचता है कि ये बच्ची मर चुकी है और अब मैं क्या करूं, क्योंकि सारे गांव में पता चल जाएगा और बहुत बदनामी होगी। उस डर से वो सोचता है कि अब इसको जो है छुपाया जाए, छुपाऊं तो छुपाऊं कैसे। अब वो उस लड़की के दस टुकड़े करता है। उस दस टुकड़े करने के बाद में एक घर से बोरी लेता है, उसके बोरी में बंद करके बाथरूम में रख देता है। अब थोड़ी देर के बाद में उसके माँ बाप खेतों पर से लौट आते हैं और वो देखते हैं कि उसका जो लड़का है वो डर रहा है। अब वो डरने की वजह पूछते हैं, लेकिन वो बता नहीं पाता है, लेकिन वो समझ जाते हैं कुछ ना कुछ तो हुआ है और वो बता देता है कि हाँ, मुझसे ऐसे ऐसे गलती हुई है और मैंने ऐसे ऐसे ये काम कर दिया है। अब उसके जो माँ बाप थे, राम सिंह राजपूत और किशन कुंवर, वो ये सोचते हैं कि अब जो हुआ सो हुआ, अब इसको जो है कैसे किस तरीके से छुपाया जाए। अब उसके माँ बाप रात होने का इंतज़ार करते हैं, पूरी रात हो जाती है, रात का करीब दो से तीन बजे का समय होगा और पास में ही गांव के पास में एक खंडर होता है। उस अब उस खंडर में जाकर उस बोरी को फेंक देते हैं और ऊपर से झाड़ियाँ रख देते हैं। उस खंडर में कोई आता जाता नहीं था क्योंकि वो वीरान रहता था और गांव से थोड़ी सी दूरी पर भी था, उसमें कोई नहीं जाता था, वो बेकार था, खंडर था। अब वो अपने घर पर लौट कर आ जाते हैं और सोचते हैं कि किसी को कोई खबर पता नहीं चलेगी। गांव के सभी लोग पुलिस से डिमांड करते हैं कि इन तीनों को जो है गोली मार दी जाए। अब पुलिस ऐसा नहीं कर सकती है। पुलिस गांव वालों से कहती है हम दस दिन के अंदर चार्जशीट बनाकर कोर्ट में पेश करेंगे। अब कोर्ट जो भी निर्णय लेगा वो मान्य होगा। दोस्तों, बुरे काम का बुरा अंजाम होता है। आप लोग भी अपने बच्चों को थोड़ा मोबाइल से दूर ही रखें तो ज़्यादा बेहतर होगा। दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें।